लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अवशी है भगवान शिफ मेरे स्वामी को तंडित करने के लिए ही अपने साथ ले गए हैं भगवान शिफ का रोश्ट दूर करने के लिए मैं क्या करूँ भगान शिफ का रोश्ट दूर करने के लिए शिफ की आराथ्था करनी आवश्यक है परन पूतमे वह करने की कोई आवशक्ता नहीं भगवान शिफ का रोश्ट शांत हो चुका है स्वामी आप? हाँ रोहिरी, भगवान शिफशंकर का हिदय महा सागर से भी अधिक विशाल है, उन्होंने मुझे पून रूप से छमा प्रदान कर दी है, और मैंने भी उन्हें भविश्व में, सहिया में और सुसंस्कृत रहने का वचन दिया है आपकी मीठी मीठी बातों का अब मुझे कोई विश्वास नहीं है, आपका चंचल मन कब क्या कर बैठे, इसका कोई कैसे विश्वास कर सकता है? क्या अब भी तुम मुझे अपराधी समझती हो रोहिरी? आप भी बताएं, यदि शिव शंकर आपका त्याग नहीं करते, तो आप यहां कैसे आते? पिछली बार आप उनसे भैभीत होकर यहां आये थे मेरी बात का विश्वास करो रोहिरी, इस बार भगवान शिव शंकर ने रोश से नहीं, प्रेम से मेरा त्याग किया है और वह भी कुछ समय के लिए क्या प्रेम से भी कोई किसी का त्याग कर सकता है? प्रेम त्याग का ही दूसरा रूप है रोहिनी क्या तुम मेरे प्रती प्रेम के ही कारण मेरे वियोग में अकेली रहकर अपने सुख का त्याग नहीं कर रही थी बातों में ना उजाएं स्वामी और बताए कि भगवान शिव शंकर ने प्रेम से आपका त्याग क्यों किया इसलिए भगवान शिव माता पार्वती की एक्षा नुसार अब लीला में हो गये हैं अठाथ भगवान शिव शंकर इस समय कैलाश में नहीं है उन्होंने कुछ समय के लिए कैलाश को भी त्याग दिया है रोहिनी उनका यह रूप परिवर्तन सच मुझ आजबुद एवं आश्चर रिकारी है चिंता मत करो देवी जब तक भगवान शिव शंकर कैलाश पे जाकर मेरा इस मरण नहीं करते तब तक मैं तुम्हारे समी भी रहूँगा ओम नमनाश्वाय कर दो ग्रहट है ड़्या संड़ो नियंड दन शिव वने कुशण नाख देवता नारत का प्रणाम स्विकार करे यह किया आपकी आखों में अश्रु कहीं अगवान भुलिनात के वियोग में तो नहीं है नंदी महराज अगवान भुलिनात और माता पार्वती कहा है ओम नमस्षिवाई नंदी महराज आप जिनका नाम वारम वार्श मनं कर रहे हैं कब पता तो बताए कि कहां गये हैं कैलाश पती देवरिशी भगवान भुलेनात और माता पार्वती अचानक निर्मोही हो गये हैं हमसे और कैलाश से संबंद तोड़ लिया है नाराय नाराय ये कैसे हो सकता है नंदी महराज कैलाश पती कैलाश और नंदी से भला संबंद कैसे तोड़ सकते हैं ये संबंद तो अटूठ है अजर अमर है शाश्वत है आप कुछ भी कहें देविशी भगवान खोलेनात और माता पारवत्य की शिग्र कैलाश लोटने की आश्या मैंने छोड़ दिये उन्होंने नया संसा और आपको इस संसार में अखेले छोड़ दिया है नारायन मुझे आपकी वानी पर विश्वास नहीं होता नंदी महाराज संब्वता आपको भ्रम हुआ है अथ्वा तो आपको किसी ने भ्रमित कर दिया है देख नहीं रहे आप भगवान ने परमप्रिये नागदेव त्र षक्ती वन की रचना की है चाहना पहुचकन कोई पुरुश पुरुश नहीं रहता लिला माई भगवान भुले नाथ ने भी नारी समान रूप tys На कर लिया कैसा चमतकार ब्रिंगी जी कुछ शक्तिवन में जो भी पुरुष जाता है वह नारी बन जाता है अब तो इच्छा होने पर भी हम वहां जाने का विचार नहीं कर सकते नारायन नारायन प्रिंगी जी परंतु मैं तो वहां जाने का विचार कर रहा हूं भगवान शिव का ये परिवर्ती दुरुप देखे बिना मैं कैसे रह सकता हूं देखे आप बहुले नाध से मिले दो अबस्चे का परंतु आप अपना भिचार बदल तो नहीं रहे हैं लिखार कवर कर रहा हूं शक्ति वन में प्रवेश करते ही कहीं मैं नारी बन गया तो तो मेरा क्या होगा अब नारी भी नहीं बनना है और नारी रुपी भगवान गोलेनात और माता पार्वती के दर्शन भी करने नारायन नारायन चतुराई से काम लेना होगा नारत नंदी महाराज स्वामी सुनिए स्वामी स्वामी कृपा करके अपने योग निद्रा का त्याग करके आखे खोलिए मैं आपसे कुछ कहने के इच्छुक हूँ कि स्वामी कि करेंगे मुझा स्वामी मुझे स्पष्ट बताएए हम जानते हैं कि आपUNGसे क्या पूछने के इच्छुक है उस्वामी मैं कुछ पूछने के इच्छुक नहीं मैं कुछ कहने के इच्छुक हूं कहो हम सुन रहे हैं, हम इस समय आखे नहीं खोलेगी क्योंकि योग नित्रा में हम अपने बर्त नारत को देख रहे हैं मैं नारत के विशे में ही, आप से कुछ निवेधन करने की इच्छुख हूँ कहो, क्या कहना हैतुमें, हमारे परम पिये नारत के विशे में इस बार आप नारत को वैकुंट लोग में प्रवेश ना करने दें। परन्तु प्रवेश का प्रश्णी कहां उठता है देवी? वो तु सिधे वैकुंट लोग के अंदर ही प्रकट हो जाते हैं। आपकी इच्छा हो, तु नहीं यहां प्रकट होने से भी रोक सकते हैं। जैसे? हम वैकुंट लोग में किसी के प्रकट होने पर प्रतिबन तो नहीं लगा सकते। स्वामी, मैं पहले उद्विग में हूँ, आप मुझे और संतप्त ना करें। इस आनन में वैकुंट लोग में, हमारे पास होते वे भी तुम उद्रिट में क्यों हो। ये तो बताओ देवी। जब आप अपने योग निद्रा में मग्न होते हैं, तो नारत के आने पर हमारा समय काटना सरल हो जाता है। पर अंतो देवर्शी इतने स्वार्थी है कि बिना स्वार्थ की वो अपना मूह तक नहीं दिखाते। और इस बार तो उन्होंने योगों से हमारे सुद तक नहीं ली। नारायन, नारायन। माता, योगों से नहीं, दिनों से कहें, दिनों से, और वैसे भी, यहां वैकुंट बे रहकर आपको समय का पता ही नहीं चलता नारत मैं तुमसे कोई बात नहीं करूँगी नारायन, नारायन, मैं ये जानता हूँ माता, कि आप मुझसे आकारण ही रुष्ठ हैं और मैं ये भी जानता हूँ, कि मेरे प्रभू, श्रीहरी नारायन, अपने भक्त का पक्ष लेकर, आपका रोश शांद कर देंगे मैं तुमारी बात में उलचने वाली नहीं नारत, यदि तुम यहां प्रती दिन आने का वचन नहीं दोगे, तो मैं तुमसे बात नहीं करूँगी नारायन, नारायन, माता, आपको तो ग्यात है ही, मैं सारे जगत में भ्रमन करता रहता हूँ प्रती दिन यहां आने का जूटा वचन देकर मैं आपको प्रवंचित नहीं करना चाहता आज देवी लक्ष्मी का रोश चरम सीमा पर है नारद विश्चिग्रे प्रसन होने वाले नहीं है तुम बताओ क्या नहीं समाचार लेकर आए हो श्रीहरी श्रिष्टी की सबसे महतुपूर्ण घटना और समाचार भला आपसे कैसे अनभिज्य रह सकते हैं श्रीहरी करपे आप मुझे ये बताए कि इस बार शीवलीला का रहस्य क्या है कैसे शिवलीला नारत कैसे शिवलीला माता क्या आपको श्रीहरी ने नहीं बताया कि भगवान भूलेनाथ ने नारी जैसा रूपधारन कर लिया है भगवान भोलेनात ने नारी जैसा रूपधारण कर लिया है तब तो देवी पार्वती ने अवश्य पुरिश का रूपधारण किया होगा अर्धनारी इश्वर शिव पार्वती के लिए कुछ भी असंभू नहीं वे कुछ भी कर सकते हैं नहीं माता, नहीं मैने सुना है माता पारवती और भी अधिक नारी मह हो गई है उन्ही के लिए भगवान भोलेनात ने शक्तीवन की स्फापना और रचना की है माह सब कुछ नारी मह हो गया है माता माह जो भी पुरुश प्रवेश करेगा वो नारी बन जाएगा प्रभू ये मैं क्या सुन रही हो const哇 नियरू प्रभू मेरीभी आपसे विनती हैं हम तुमारी विनती की गिंते नहीं करते ना रधे जितनी भी पुछने के पश्चात ही पता चलेगा श्रीहरी, वैसे संसार में ऐसा कोई प्रश्ण नहीं है, जिसका उत्तर आपके पास ना हो, आप तो सरवग्य हैं, हम ये स्विकार करते हैं नारत, किन्टु हम अपनी मर्यादा से बाहर नहीं जाएंगे, पूछो, क्या पूछने के ख् आप जानते हैं श्रीहरी फिर भी मुझे प्रश्ट करना पड़ रहा है, कि शिव लीला का रहस्त क्या है, भगवान बोले नात ने शक्तिवन की रचना क्यों की, भगवान बोले नात नारी में क्यों होगे बगवन? नहीं नारत, इस प्रश्न का उत्तर हम नहीं देंगे, क्योंकि यह शिविख्षके विरूथ होगा प्रभू मुझे इस बात का आभास पहले ही हो गया था कि आप मेरे प्रश्बका स्पष्ट उत्तर नहीं देंगे परकु आप स्पष्ट नहीं कर देंगे यह आशा मैंने नहीं किया। शिरी हरे अब आप मुझे आज्या दें मुझे परंपिता ब्रह्मा जी के पास ब्रह्मलोग जाना है इसके लिए आज्या की आवशक्ता है नारद तुम सहर्श्र ब्रह्मलोग में प्रकट हो सकते हो जो आज्या प्रभू देखा स्वामी नारद इतने स्वार्थी है प्रयोजन सिद्ध ना हुआ तो कैसे एक पल में अद्रिश्य हो गए देवी इसमें नारद का कोई दोश नहीं है वो इस प्रशन का उत्तर जानने के लिए व्याकुल है हो सकता है ब्रह्मदेव के पास उन्हें कोई संकेत मिल अब मैं नारद को तभी ख्षमा करूंगी जब आप मुझे शक्तिवन का रहस्य बता देंगी देवी जो बात हम अपने प्रिय भक्त को नहीं बता सके वो आपको कैसे बता सकते हैं नारायर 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 प्रतित होता है परंपिता ब्रह्मा जी आज अधी प्रसंद है आज तो मेरे प्रश्टा का उत्तर मिल ही जाएगा नारत क्या तुम समझते हो ब्रह्म लोक में सरस्वत्ति कास्तित्व समाप्थ हो गया है नारायर नारायर माता कृपे आप मुझे एक शमा करें आपको तो यह ग्यात है ही कि किसी को भी प्रसंद देखकर मैं भी प्रसंद तका आर्थ किसी के उपेक्षा तो नहीं देख रही हूँ तुम दिलो दिल अधिक स्वार्थी होते जा रहे हूँ स्वार्थी होना कोई बुरी बात नहीं देवी परन्तो इतना अधिक पिस्वार्थी होना ठीक नहीं कि किसी को बुरा लगे नारायन नारायन परम्पिता आज आपको प्रसंद देखकर मैं आती प्रसंद हुआ हूँ तुम्हारी ये प्रसन्दिता शणिक है नारायन नारायन परंपिता वो कैसे तुम शिव पार्वती के शक्ति वनकर रह से पूशने यहां आयो इसका उत्तर तुम्हें हमसे नहीं मिल पाएगा ऐसा क्यों परंपिता आपको तो एक ज्यात है ही कि मैं वैकुंड से बिना उत्तर पाए ही यहां लोटा हूँ अपने इस मानस पुत्र के प्रश्ण की लाज रख ले परंपिता मेरा मन उसे जानने के लिए उद्विग नहीं आप उस पर क्रिपा करें हम इस से में तुम्हें यही संकेत दे सकते हैं कि शिवलीला के रहसे का संबंध मनुपुत्र महराज इल और तारापुत्र भुथ से हैं महराज इल और तारापुत्र बुद्ध परमपिता केवल इतना संकेत मेरे लिए परियाब मेही है मैं उस शक्तिवन का पता कैसे लगाओ तिरपे आप मुझे ये बताएं कि शक्तिवन आर्यवर्थ के किस क्षेत्र में है शक्तिवन काम्यक्वन में और काम्यक्वन माराजिल के राज्च में बस इस से अधिक हम तुम्हें कुछ नहीं बताएंगे तुम्हारा कल्यार 4-5 प्रकास अराधना होता है पुषपर डालना, पानी डालना, बिल्लोबतर डालना ऐसे फट्र पुषपर डाल करके अर्चना करके एक पूजा का बदरी है दूसरा है अभिशेगफ तरिये शयवाँ पानी डालना मुक्खिस प्हए गंगाजी तिरपर है, वोने भी पानी डालने में उनका भूत गुशी है, परसनता होता है तिसरा है चदर लगाना, अलंकार करना, श्रिंगार बनाना चवदा है पुष्प अलंकार से विशेश रूप में अलंकार करना और अर्चना करना त्रिदलम, त्रिगुणाकारम, त्रिनेत्रंचत्रियायुष्णम, त्रिजन्मपावसम्हारम, एगबिल्वम, शिवारपड़म बिल्वपत्र भवान का चरण में समर्पित करने से जितनी हमारा पूर्व कर्म है, उतना भी कम हो जाएका प्रूप का कृपास है भक्चन आप हमें 108 बार ओम नमस्षिवा लेख कर भेजें, जिन 500 भक्चन के पत्र हमें पहले प्राप्त होंगे उन्हें जगतगुरु शंकराचारे जायंद्र सरस्वती स्वामी जी की आशिरवात मैं जब माला भेट की जाएगी